दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का Gillz Mentor के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। मुझे उम्मीद है आप जहां भी होंगे ठीक ठाक होंगे। बहरहाल RECRUITMENT NOTIFICATION में आप सबके लिए बहुत अच्छी जानकारी है। 1700 से ज़्यादा वैकेंसीज HIGH COURT में आउट हुई हैं, क्लरिकल, स्टेनो, ग्रेड 2, इसके अलावा और भी वैकेंसीज हैं। पूरी जानकारी आपको डिटेल वाइज बताऊंगा। बताना चाहूँगा कि पंजाब गवर्नमेंट के सभी पेपर्स की तैयारी अगर आप करना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल के साथ जुड़िएगा, जिसमें आपको डेली लाइव क्लासेस दी जा रही हैं और भी बहुत सारी जानकारी यहाँ पर अवेलेबल करवाई जा रही हैं। और इसके साथ साथ में आपको पंजाब गवर्नमेंट के सभी पेपर्स के लिए online mock test series available करवाई जा रही हैं, इंक्लूडिंग एसएससी, एनटीपीसी और इसके अलावा और भी बैंकिंग एग्जाम के लिए अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आप यहाँ पर टेस्ट सीरीज अपनी बुक कर सकते हैं। मैं बताना चाहूँगा कि इसके अलावा भी हमारी क्लासेस चल रही हैं और TELEGRAM चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पर आपको डेली फ्री में STUDY MATERIAL फॉरवर्ड किया जा रहा है। मैं आपको लेके चलता हूं ऑफिशियल NOTIFICATION पर, वहां देखेंगे ज़्यादा जानकारी क्या है। तो ये जो NOTIFICATION है ये बताना चाहूँगा कि राजस्थान HIGH COURT में NOTIFICATION आउट हुआ है और आज ही NOTIFICATION आउट हुआ है, बल्कि कल का NOTIFICATION आउट हुआ और आज इसको पब्लिकली कर दिया गया है। इसमें बताना चाहूँगा कि सबसे पहले है जूनियर जुडिशियल असिस्टेंट है और जूनियर असिस्टेंट है, क्लरिकल ग्रेड 2 की वैकेंसी है और कुछ स्टेनो की इसमें वैकेंसीज आउट की गई हैं। सबसे पहले मैं आपको डिटेल वाइज बता देना चाहता हूं कि यहाँ पर जैसे नंबर ऑफ वैकेंसीज क्या क्या हैं और किस किस तरह से दे रखा है आपको। हालांकि कुछ हिंदी लैंग्वेज में दे रखा है तो जिसमें हमें समझना थोड़ा सा तरीके से पड़ेगा। राजस्थान उच्च न्यायालय हेतु कनिष्ठ न्यायिक सहायक, जो कि हमने इंग्लिश में बताया था कि जुडिशल जैसे जूनियर जूनियर जुडिशल असिस्टेंट हो गया, लिपि ग्रेड 2 को हम कहते हैं क्लरिकल है, प्राधिकरण हेतु जो सहायक है उन्हें वो हो गया। एंड इसमें जो दे रखा है कि ये आपके लिए वैकेंसीज इसमें है कि रिजर्व पर्टिकुलर जो एरिया होता है टीपीएस दे रखा है। इसके अलावा हमें थोड़ी सी यहाँ आगे जानकारी जो पढ़नी पड़ेगी वो ये है कि मैं आपको जो डिटेल वाइज जहाँ से हमें ध्यान रखना है वही बातें मैं आपको मेन मेन बताता हूँ। मुख्य बातें जो क्या है इसके अंदर, टोटल भर्ती किस तरह की है और कैसे कैसे आपको करना पड़ेगा। यहाँ पर आपका सिलेक्शन है वो रिटन पेपर के जरिए होगा। सबसे पहले बात करते हैं कि आपके पास एकेडमिक क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए। Must be graduate any of any university established by law in India, ठीक है, तो लॉ आपके पास किया होना चाहिए और आपके पास must have the basic knowledge of computer होना चाहिए, ठीक है। अगर इसके बराबर भी आपके पास कोई डिग्री है तो आप यहाँ पर फॉर्म भर सकते हैं। दूसरी बात है यहाँ पर फिजिकली फिटनेस आपका होगा, नेशनलिटी इंडियन या इसके अलावा भी नेपाल का नागरिक है, भूटान का प्रजनन है तो आप फॉर्म भर सकते हैं। 18 साल से लेकर 40 साल तक की आपकी उम्र को कंसीडर किया जाएगा। राजस्थान के कैंडिडेट्स हैं उनको यहाँ पर 5 साल की छूट मिलेगी, वो पूरी जानकारी आपको यहाँ पर दे दी गई है।
इसके अलावा एज में रिलैक्सेशन की बात कही गई है, करेक्टर सर्टिफिकेट्स में है। एग्जामिनेशन शुल्क की बात करते हैं तो पाँच सौ रुपये जो कि इसमें है, आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग हैं और सामान्य वर्ग के लिए पाँच सौ रुपये हैं। राजस्थान के एससी और एसटी कैंडिडेट्स हैं उनके लिए साढ़े तीन सौ रुपये है। और इसमें कि रिफंड ऑफ एग्जामिनेशन फीस है, फीस की वापसी का यहाँ पर दे रखा है कि इन्होंने कहा है कि आपको किसी प्रकार का कोई भी फीस वापसी का रिफंड का प्रावधान यहाँ पर नहीं किया गया है, ठीक है। जहां तक बात है अदर अदर जो स्टेट के कैंडिडेट्स अगर आप फॉर्म भरेंगे तो आपको जनरल में ही कंसीडर किया जाएगा और आप एलिजिबल हो अगर आपने टेंथ में पंजाबी पास, बल्कि माफ़ करना जरा हिंदी पास कर रखी है, ठीक है। इसमें सेक्शन ए के अंदर है कि जिसमें पार्ट वन हिंदी और इंग्लिश एंड इसमें जनरल नॉलेज आएगा। लगभग 300 नंबर का पेपर होगा, 120 जिसमें दे रखा है मिनिमम मार्क्स हैं एस सी एस टी के लिए 120 मार्क्स होने चाहिए 300 में से, और अदर कैंडिडेट के लिए 135 मार्क्स कम से कम है। दो घंटे का पेपर होगा और उसी का आगे सिलेक्शन यकीनी तौर पर माना जाएगा। Mode of conduct of written examination की जहां तक बात है, इसने कहा कि ईच पार्ट शैल बी, जो इसमें कि पार्ट टू के अंदर पेपर है उसमें 50 क्वेश्चन की जिक्र बात हो रही है और इसमें ओ एम आर सीट पे आपका पेपर होगा। और हिंदी का सिलेबस यहाँ पर गिवन है आपको, हिंदी में प्रॉपर इसमें जो ग्रामर आएगा, इंग्लिश के भी कंप्लीट ग्रामर की बात दे रखी है। जनरल नॉलेज की बात करते हैं तो करंट अफेयर है, geography and natural resources and history and culture of Rajasthan की बात है। इसमें सेक्शन बी की बात है, टाइप इसमें दे रखा है कि रिटन टेस्ट ऑन कंप्यूटर है, type written test on computer है, and the computer test speed efficiency test shall be consist of two papers हैं। पेपर वन के अंदर आपका स्पीड टेस्ट होगा जिसमें कि हिंदी आपको पाँच मिनट का टाइम और इंग्लिश पाँच मिनट का टाइम है। मैक्सिमम जो मार्क्स हैं पच्चीस पच्चीस दे रखे हैं। एस सी एस टी के बीस आने चाहिए और अदर के साढ़े बाईस होने चाहिए। नंबर टू है एफिशिएंसी टेस्ट की बात है तो आपको टेन मिनट का टाइम मिलेगा, मैक्सिमम पचास मार्क्स हैं, एस सी एस टी को बीस और अदर को साढ़े बाईस नंबर लाने हैं जरूरी हैं। जहां तक बात आती है कि जो भी आपका स्किल टेस्ट होगा वो यहाँ पर आपको फॉन्ट दे रखा है, इनमें इस फॉन्ट के अंदर होगा, इसको आप अच्छे से देख सकते हैं। एंड इसके अलावा जिन भी कैंडिडेट्स की यहाँ से क्वालिफाई करेंगे, मेरिट बनेगी, उन्हीं को आगे सिलेक्शन प्रोसेस में लेके जाएंगे। ऑनलाइन फॉर्म आपने कैसे भरना है, आपने 30 मार्च से फॉर्म लेकर 27 अप्रैल तक फॉर्म भरना होगा और इसी के बीच में आपको अपनी फीस, रजिस्ट्रेशन फीस है वो सबमिट करनी होगी। बताना चाहूँगा कि बहुत सारे कैंडिडेट्स इस बात को लेकर बिल्कुल कतई परेशान ना हो। अदर स्टेट के कैंडिडेट्स अगर फॉर्म भरना चाहते हैं तो आपके पास टेंथ क्लास में हिंदी या संस्कृत कोई एक सब्जेक्ट पास किया होना जरूरी है और आप अपना फॉर्म भर सकते हैं। इसके संबंध में हेल्पलाइन नंबर भी दे रखा है, तो आपको अगर अधिक जानकारी चाहिए तो इन हेल्पलाइन पे कॉल करके पूरी जानकारी ले सकते हो आप, ठीक है। ध्यान रखिएगा कि ये प्रॉपर तरीके से आपको इंडिविजुअल तरीके से वैकेंसीज दे रखी हैं। टोटल आप यहाँ पर नंबर ऑफ वैकेंसीज देख सकते हैं, जैसे कि टोटल वैकेंसीज की बात है यहाँ पर दे रखी हैं आपको कुछ वैकेंसियाँ, कुछ आगे वैकेंसीज दे रखी हैं, फिर कुछ इसके अलावा आगे दे रखी हैं। तो कुल मिलाकर ये सत्रह सौ से वैकेंसीज ज़्यादा हैं, जो कि मैंने अलग अलग तरीके से आपको बताया है। जैसे नॉन टी टीएसपी एरिया है उसकी भी यहाँ पर वैकेंसीज हैं। तो लगभग मैं बताना चाहूँगा 1760 या 70 वैकेंसीज के तौर पर ये वैकेंसीज दे रखी हैं। तो गाइस जितने भी गाइस जितने भी फॉर्म भरने के लिए इंटरेस्टेड हैं, अगर आप इसमें यहाँ की क्वालिफिकेशन फुलफिल करते हैं तो ज़रूर फॉर्म भरिएगा। आप तक मैं इसी प्रकार से ब्रेकिंग न्यूज़ लेके पहुँचता रहूँगा। ख्याल रखिएगा, शेयर करिएगा। Thank you so much, take care, bye bye.